कोहली का इशारा यह दिगगज होगा चौथे वंडे से बाहर भारत और वेस्ट इंडीज के बीच तीसरा वंडे मैच भारत ने 93 रन से जीत कर सीरीज में वेस्ट इंडीज से दो शूनिय से कंड आगे बढ़ गई है सीरीज का चौथा वंडे मैच 2 जुलाई को सर विविन रुचर्ट स्टेडियो मेंटिका वंडे में एक बार फिर आमने सामने होगी भारत के परफॉर्मेंस को देखकर विराद कोहली काफी खुश है और वो चाह रहे हैं कि चौथा वंडे भी जीत कर सीरीज का फैसला पहले ही हो जाए इसके अलावा कोहली ने चौथे वंडे में कुछ बदलाव के भी संकेत दिये हैं कोहली के अनुसार हम निश्चित तोर पर बदलाव को लेकर चौथे वंडे में सूचे गें ऐसा इसलिए क्योंकि हमारी टीम में कई ऐसे खिलाडी हैं जिन्हें अभी तक मौका नहीं मिला है कोहली ने कहा कि हमारी टीम इस सीरीज में काफी अच्छा खिली है आपक बता दे कि यदि चौथे वंडे में कोहली बदलाव के बारे में सूचेगे तो युगराज ही एक मात्र विकल्प हैं जो अच्छे टच में नहीं दिखाई दे रहे हैं ऐसे में हो सकता है कि दिनेश कार्तिक या रिशब पंत को मौका दे गेंदव जी की बात की जाए तो मुहम्मद शमी को कोहली मौका दे सकते हैं भारत के लिए अश्विन और कुल्दी प्यादव शांदार स्पिंग एनबाजी कर रहे हैं रवींद जडेजा की जगह नहीं बनती हुई दिखाई दे रही है टीमेट संभावित भारत विराट कोहली कप्तान महींदु सिंग धौनी, शिखर धवन, रिशब पंत, अजिन के रहाने, भुवराज सिंग, केदार जाधव, खोदिक पांडिया, रविचंद्र नश्विन, रवींद जडेजा, मुहम्मद शमी, उमेश यादव, गुवनीश्वर कुमार, कुभी, प्यादव और दिनीश क पावे, रोव्मन पावे, केसरिक विल्यम्स.